हेलो नमस्कार जी आप सभी का यूटूब चैनल एजुकेशन नोलिष टीपे हारदिक स्वागत करता हूँ कैसे आप सभी हर्यानक गुरुफ डी बरते को लेकर इस वक्त की बहुत बड़ी खबरा रही है जी हाँ आप सभी साथ सेर करने वाले हैं क्या कुछ इनफोर में ल। इकतंतरो इसर आप अपोन्दों से कब आपकी गुरुफ की बरती है वो निकलने वाली है कब आतकी परिक्षह होगी वहीं आपको बावन बता दूँ है ज जो होने में सी इट जो होगा उसके बाद क्या और भी परिक्षह होगी हुए कितने पोहँगी आंस को बताएं 17,000 से लेके 22,000 पोस्ट है इसमें ठीक भी कानफॉम अभी नहीं है लेकिन 17,000 से 22,000 पोस्ट पर गुरूप डी का जो एक्जाम है CET है वो होने वाड़ा है फोरम कब से ओनलाइन होंगे तो फोरम ओनलाइन होने की जो इनफोरमेशन है वो आ चुकी है 12 फरवरी से आपके फोर हम ओनलाइन होंगे वहीं परिक्षा किस दिन होगी यह मैं आपको बता देता हूं परिक्षा का जो समय है जो तीथी है वो पहले बता दी गई थी जो की 5 और 6 मार्च 10 और 11 मार्च नेशनल टेस्टिंग एजन्स के पास पहले अरियाना स्टाप सेलेक्शन कमिस्शन ने लेकिन आपके परिक्षा जरूर होगी मार्च में नहीं तो अप्रेल में जरूर हो जाएगी ठीक है फोर्म आपके बरे जाएंगे फरवरी में वहीं आपको बता दूँ क्या आपको दोबारा फोर्म बरना है जिन्होंने पहले फोर्म बर रखका है गुरुप C और गुरु क्या जो प् Els alguns के बाद कोई उवरिक्ष्ण नहीं होगी उसी की अधार पर आपका सेलेक्षन होगा उसी वें जो मैंट लगीगी उसी की कैणार पर आपका सेलेक्षन हो जाएगा उसमें ना तो कोई इंट्रू होना है ना उसके बाद कोई एक्जाम होगा तो यह बड़ी आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडिक लाइक कीजिगा अगर आप नए है चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करके जाएगा